Good morning friends, welcome to Trending Pradesh. दोस्तों आज 18 अक्टूबर है। आज के लिए jharkhand current affairs हम लोग स्टार्ट करते हैं। बहुत लोग बोल रहे थे कि JSSC CGL का एग्ज़ाम डेट नहीं आया है, जेपीएससी का नया नोटिफिकेशन नहीं आया है, तो क्या ऐसे में इन सब चीज़ को पढ़ना चाहिए, इन सब चीज़ की तैयारी करनी चाहिए? देखिए, जो तैयारी करने वाले होते हैं, इस तरह के पोस्ट के लिए जो तैयारी करते हैं, उसका ऐसा नहीं है कि लास्ट एक महीना, लास्ट दो महीना में आप अपने प्रिपरेशन में ये हैबिट डालिए कि झारखंड का रोज़ मुझे इतना पढ़ना है, सेंट्रल लेवल का मुझे इतना पढ़ना है, जीएस ओवरऑल जीएस इतना पढ़ना है, एप्टी रीजनिंग इतना पढ़ना है। आप इसको अपने हैबिट में डेली रूटीन में डाल लीजिए इसको। ऐसा नहीं है कि नया मुहूर्त निकाल के इसके लिए तैयारी किया जाएगा, ठीक है। क्योंकि अगर आप ऐसा सोचते हैं कि झारखंड का जो सिलेबस है वो काफ़ी छोटा है, तो ये आपका भ्रम है। काफ़ी कुछ झारखंड में पढ़ना होता है और इसके अलावे सेंट्रल लेवल के जो आप करंट अफेयर्स पढ़ते हैं उसके साथ साथ झारखंड का भी करंट अफेयर्स पढ़ना होगा, ठीक है। चलिए हम लोग पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले में मास्क कैंपेन की शुरुआत की गई है? ऑप्शंस बोकारो, पूर्वी सिंहभूम, दुमका, रांची। तो ऑप्शन डी जो है रांची, इसका सही आंसर है। आपने ये फोटो देखी होगी, ये देखिए, selfie with selfie with mask. Ranchi जिला प्रशासन ने सोशल मीडिया पर हैशटैग रांची विथ मास्क, ये विथ मास्क अभियान की शुरुआत की है। लोगों को घर से बाहर मास्क पहनकर निकलने के लिए जागरूक किया जा रहा है। इस कैंपेन के तहत जिला प्रशासन ने लोगों को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर हैशटैग रांची विथ मास्क के साथ अपनी मास्क वाली फ़ोटो शेयर करने की, ये अलीप नहीं है, अपील है, अपील की है। ओके, साथ ही इसमें लोगों को जिला प्रशासन के आधिकारिक Twitter हैंडल, इंस्टाग्राम, फेसबुक को टैग करने के लिए कहा गया है। इसके माध्यम से हर सप्ताह चयनित लोगों को सम्मानित भी किया जाएगा। ओके, सभी सरकारी कार्यालयों में शपथ पत्र की व्यवस्था होगी। इसके माध्यम से उन्हें शपथ दिलाई जाएगी कि वे कहीं भी बिना मास्क के नहीं जाएंगे। साथ ही बिना मास्क के कार्यालय में किसी भी व्यक्ति को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। ओके, चलिए यहाँ पर आप मैप देखिए, रांची की बात हुई है तो रांची के बारे में मैं बता दूं कि आठ डिस्ट्रिक्ट को टच करता है। कितने डिस्ट्रिक्ट को? आठ डिस्ट्रिक्ट को ये टच करता है। वहीं अगर स्टेट की बात की जाए तो सिर्फ एक स्टेट वेस्ट बंगाल को टच करता है। देखिए यहाँ पर वेस्ट बंगाल है, सिर्फ को इसको टच करता है। वहीं अगर हम डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो एक रामगढ़ हो गया, ठीक है, रामगढ़, सरायकेला खरसावां, उसके बाद खूंटी है, गुमला, लोहरदगा, लातेहार, चतरा, हजारीबाग। कितना हो गया? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आठ डिस्ट्रिक्ट को ये टच करता है। कुछ और इम्पोर्टेंट बातें जैसे कि अठारह सौ निन्यानवे में इसका गठन हुआ था। ओके, उसके बाद अगर यहाँ इसका सेक्स रेशियो की बात की जाए तो ये 949 है। ओके, 949 है। अगर इसकी लिटरेसी रेट की बात की जाए तो 76.06% है। सब डिवीज़न सब डिवीज़न सिर्फ दो हैं, एक रांची है, दूसरा बुंडू है। ओके, ये सब डिवीज़न हो गया। वहीं अगर हम ब्लॉक्स की बात करें, प्रखंड की बात करें तो ब्लॉक्स कितने हैं? ब्लॉक्स 18 हैं। ठीक है, विधानसभा क्षेत्र एमएलए का जो सीट होता है विधानसभा क्षेत्र सात हैं। कौन कौन सा है? रांची, कांके, हटिया, मांडर, तमाड़, सिल्ली, खिजरी। ओके, ये हो गया विधानसभा क्षेत्र। इंपॉर्टेंट रिवर्स जो कि इस डिस्ट्रिक्ट से होकर गुजरती हैं वो स्वर्ण रेखा जिसका उद्गम स्थल रांची ही है, फिर दक्षिणी कोयल है, उसके बाद शंख है, हरमू नदी है। ओके, यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो कि काफ़ी फेमस हैं। वैसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं, एक दो मैं चीज़ बताता हूँ आपको। सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ एक गांव है जो कि एंग्लो इंडियन है। ये वर्ल्ड का इकलौता एंग्लो इंडियन विलेज है जिसका नाम है मैक्लुस्कीगंज। ओके, आपने सुना भी होगा मैक्लुस्कीगंज। और टैगोर हिल मैंने बहुत बार आपको बताया है। रविंद्रनाथ टैगोर के जो बड़े भाई थे ज्योतिर्नाथ टैगोर, वो यहाँ पर आए थे और उनका ये समाधि स्थल है जिसका अंतिम संस्कार जिनका अंतिम संस्कार हरमू नदी में किया गया था। ओके, चलिए आगे देखते हैं हम लोग। सेकंड क्वेश्चन है, अभी हाल ही में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने किस जिले के नए नगर निगम भवन का उद्घाटन किया है? ओके, चलिए ऑप्शंस देखते हैं। रांची, देवघर, पूर्वी सिंहभूम, खूंटी। तो ऑप्शन बी जो है देवघर, इसका सही आंसर है। देखिए ये नया इसका बिल्डिंग है, थोड़ा जान लेते हैं इसके बारे में। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 16 अक्टूबर को देवघर के नए नगर निगम भवन का उद्घाटन किया है। पचासी हजार नौ सौ तिरानवे वर्ग फीट में बना यह भवन पूर्वी भारत का सबसे भव्य नगर निकाय का भवन होगा। छः फ्लोर के इस भवन का बिल्डअप एरिया उनसठ हजार पाँच सौ तिहत्तर वर्ग फीट है। नगर विकास विभाग की agency Jharkhand urban development corporation limited द्वारा इसका निर्माण कराया गया है। काफ़ी बड़े क्षेत्रफल में निर्मित इस भवन के सामने बनाया गया फाउंटेन इसकी खूबसूरती बढ़ाती है बढ़ाता है। खाली क्षेत्र को पार्क के रूप में विकसित किया गया है, जहां विभिन्न प्रकार के फूल पौधे लगाए गए हैं। इन नगर निगम भवन का इस नगर निगम भवन का निर्माण 2018 में शुरू हुआ था।
इसे बनाने में लगभग 21 करोड़ रुपए की लागत आई है। नगर निगम भवन परिसर में ही बैंक और एटीएम होगा, जहां लोग वित्तीय कार्य भी कर सकेंगे। इस भवन में रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम के साथ इस्तेमाल किए गए पानी के उपयोग की भी व्यवस्था की गई है। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से पानी को साफ कर बागवानी की जाएगी। ओके, चलिए यहाँ पर देवघर की बात हुई है तो कुछ चीज़ें आप जान लें। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि कितने डिस्ट्रिक्ट को ये टच करता है। देखिए देवघर, देवघर कहाँ है ये देखिए आप। एक तो बिहार स्टेट की बात करें तो ये बिहार को टच करता है, सिर्फ एक स्टेट को, ठीक है। और अगर डिस्ट्रिक्ट की बात की जाए तो गिरिडीह, ठीक है, गिरिडीह, उसके बाद जामताड़ा और दुमका, तीन डिस्ट्रिक्ट को ये टच करता है। ओके, कौन कौन सा? गिरिडीह, जामताड़ा और दुमका। अगर इसके गठन की बात की जाए तो 1989 में इसका गठन हुआ था। इसका अगर सेक्स रेशियो देखा जाए तो 925 इसका सेक्स रेशियो है। अगर इसका लिटरेसी रेट देखा जाए तो लिटरेसी रेट इसका 64.85% है। सिर्फ दो अनुमंडल हैं, सिर्फ दो अनुमंडल जिसको सब डिवीज़न बोलते हैं। कौन कौन सा? एक देवघर, दूसरा मधुपुर। ओके, चलिए प्रखंड देख लिया जाए। प्रखंड 10 है, 10 प्रखंड है। कौन कौन सा? देवघर, मधुपुर, सारठ, मोहनपुर, करो, सारवा, देवीपुर, पालोजोरी है, फिर मार्गो है और एक मुंडा, हाँ एक मुंडा है, उसके बाद सा नारायण ठाडी, ऐसा ही कुछ नाम है, ये है। तो 10 प्रखंड है, ठीक है। और विधानसभा क्षेत्र की बात की जाए तो एक तो देवघर है, सॉरी हाँ ठीक है, देवघर ही एक, उसके बाद मधुपुर और सारठ। मधुपुर, अब यहाँ भी कुछ दिनों बाद आप देखेंगे कि इसका भी डेट आ गया है उपचुनाव के लिए, बहुत ही जल्द निकाल ही दिया जाएगा। ओके, और सबसे फेमस सिटी आपको पता है कि बाबा वैद्यनाथ धाम के लिए देवघर पूरे भारत में मशहूर है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सोना सोबरन धोती साड़ी लुंगी योजना की योजना के तहत कितने रुपए में एक धोती या एक लुंगी और साड़ी दी जाएगी? ओके, देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है, इसलिए इस पर एक अलग से वीडियो बनाया जाएगा, आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। चलिए इसका ऑप्शन देखते हैं, 5, 10, 20, 25। तो ऑप्शन बी जो है 10 इसका सही आंसर है। चलिए इसके बारे में जानते हैं। राज्य सरकार ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के तहत चिन्हित परिवारों और अंत्योदय परिवारों के लिए सोना सोबरन धोती साड़ी लुंगी योजना शुरू करने का निर्णय लिया है। शॉर्ट में आप समझिए, गरीब लोगों को, गरीब लोगों के लिए इस योजना के तहत लाभुकों को अनुदानित दर पर 10 रुपये में 6 माह पर साल में मतलब 2 बार मिलेगा, एक धोती या एक लुंगी और साड़ी दी जाएगी। ओके, वित्तीय वर्ष 2020 से 21 में इसका एक बार वितरण किया जाएगा, उसके बाद के वित्तीय वर्षों में इसका दो बार वितरण किया जाएगा। इस योजना के तहत संतावन दशमलव एक लाख परिवार लाभान्वित होंगे। इसके लिए वर्तमान वित्तीय वर्ष में 200 करोड़ रुपए का बजट का प्रावधान किया जा चुका है। पंचायत व वार्ड स्तर पर कैंप लगाकर पीडीएस सिस्टम के पॉस मशीन के द्वारा इसका ऑफलाइन और ऑनलाइन वितरण किया जाएगा। पंचायत, प्रखंड व जिला स्तर पर गठित अनुश्रवण समिति इसका मॉनिटरिंग करेगी। चलिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं। नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड ने झारखंड के किस संस्थान के साथ एमओयू किया है? आप यहाँ ऑप्शंस देख सकते हैं। तो ऑप्शन ए जो है Jharkhand state cooperative milk federation, इसका सही आंसर है। आप यहाँ देखिए, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड ने Jharkhand state cooperative milk federation के साथ एमओयू किया है। विस्तारीकरण से दुग्ध के क्षेत्र में किसानों को एक बड़ी राहत मिलेगी। यह एमओयू 1 अप्रैल 2019 से 31 मार्च 2024 तक के लिए की गई है। ओके, तो बैक डेट से ये किया गया है। पूर्व में झारखंड सरकार ने 1 मार्च 2014 को एनडीडीबी के साथ एमओयू किया था, जिसकी अवधि 31 मार्च 2019 तक थी। लेकिन इस एमओयू के विस्तारीकरण को लेकर पूर्व की सरकार ने कोई कदम नहीं उठाया गया था। इस एमओयू से साहेबगंज, सारठ और पलामू में 50,000 लीटर क्षमता वाले डेयरी प्लांट का निर्माण का काम पूरा किया जाएगा। इन प्लांट प्लांटों को एक साल के अंदर पूरा करा लिया जाएगा। इस प्लांट को 50,000 लीटर प्रतिदिन से बढ़ाकर 1 लाख लीटर तक किया जाए, यह इस एमओयू की प्राथमिकता है। कुछ और चीज़ें हैं जैसे कि कृषि पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख हैं। ओके, चलिए पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। राज्य सरकार ने सभी प्रकार के व्यावसायिक वाहनों का लगभग कितने करोड़ रुपए रोड टैक्स माफ करने का निर्णय लिया है? तो यहाँ पर ऑप्शन बी जो आप देख रहे हैं दस दशमलव एक दो, ओके, ये करोड़ में है, इतने करोड़, इतने करोड़ रुपीस माफ़ करने का निर्णय लिया। ये सब मिलाकर है। ओके, चलिए इसके बारे में और जानते हैं। राज्य सरकार ने कोरोना महामारी के कारण लॉकडाउन अवधि में बंद रहे सभी प्रकार के व्यावसायिक वाहनों का रोड टैक्स माफ़ करने का निर्णय लिया। आपको पता होना चाहिए कि जो कमर्शियल व्हीकल्स होते हैं, जैसे ट्रक हो गया या फिर बड़े-बड़े जो टेंपो होते हैं, तो उसका रोड टैक्स काफ़ी ज़्यादा लगता है। मतलब कि आप ऐसा समझिए कि पचास हज़ार से ऊपर ही उसका रोड टैक्स रोड टैक्स चला जाएगा। तो अगर कोई गाड़ी कमाई नहीं करती है, डेफिनेटली कोरोना का जो लॉकडाउन रहा कोरोना के कारण, तो उसमें कोई भी गाड़ी, ज़्यादातर गाड़ी जो है कमाई नहीं कर पाई थी, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग जो कंपनी चल रही है अगर वो बंद है तो उसका काम चलेगा नहीं। तो ऐसी गाड़ियों का रोड टैक्स जो है माफ़ किया गया है। तो ये कुल मिलाकर लगभग 10 करोड़ रुपए का अमाउंट हो जाता है। ओके, यह रोड टैक्स लगभग दस दशमलव एक दो करोड़ रुपए होगा। इसमें स्कूल बस, ऑटो रिक्शा, सवारी टैक्सी, एसटी, परमिटधारी बस, प्रति हस्ताक्षरित हस्ताक्षरित बस और आरटीए धारी बस शामिल हैं। ठीक है, तो ये आज के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, पांच क्वेश्चन। ये नंबर जो है फिक्स हो गया ना, इसे चेंज कर दिया जाएगा। पहले छः क्वेश्चन रहा करता था, तो नेक्स्ट क्वेश्चन सातवां क्वेश्चन हुआ करता था, तो जस्ट सात ये टाइप हो जा रहा है। चलिए, लास्ट लेक्चर का जो क्वेश्चन था, राज्य सरकार ने प्रदेश के कितने शहरों में सात नगर वन विकसित करने की योजना तैयार की है? ऑप्शंस इसका दो सात छः आठ था, तो ऑप्शन सी जो है छः इसका सही आंसर है। ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर आप जान लीजिए, रांची, धनबाद, जमशेदपुर, बोकारो, गिरिडीह और हजारीबाग शहरों के भीतर घने जंगल लगेंगे। राज्य सरकार ने प्रदेश के इन छह शहरों में सात नगर वन विकसित करने की योजना तैयार की है। भारत सरकार को इसका प्रस्ताव भेजा गया है। सभी सात नगर वन कुल 160 हेक्टेयर के होंगे। सभी सात नगर वनों में स्थानीय प्राकृतिक अनुकूलन वाले वृक्षों का विकास कर उन्हें शहर के भीतर जंगल के तौर पर विकसित किया जाएगा। इसका मकसद शहरों की आबो हवा में सुधार लाना है। ठीक है, आज के लिए आपका क्वेश्चन है, ease of doing business 2019 ranking में पूरे देश में झारखंड का क्या स्थान है? पाँच एक दो आठ। तो आप अपना आंसर कमेंट के थ्रू बताएं, और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ आप लाइक कर दिया करें। अपना फीडबैक हमेशा आप नेगेटिव पॉजिटिव जो भी हो अपना फीडबैक हमेशा आप देते रहें। ठीक है, मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो में। धन्यवाद।